स्वागत है प्यारे बच्चों मेरे यूट्यूब चैनल में। आइए शुरू करते हैं हम लोग अपना synonyms antonyms का प्रैक्टिस सेट। तो हमारा इसमें जो पहला वर्ड है वो है मिरेकल। देखो कितना शानदार वर्ड है। मिरेकल का हिंदी होता है चमत्कार, जादू या चमत्कार। चार ऑप्शंस हैं, चारों ऑप्शंस को अगर देखा जाए तो इसका आंसर होगा बी, क्योंकि मैजिक का भी मतलब होता है जादू या चमत्कार। कहते हैं ना मैजिक हो गया, जादू हो गया, मिरेकल हो गया। वैसे कंट्रोल का मतलब नियंत्रित करना और स्लॉथ का मतलब होता है आलस, आलस, ठीक है ना, लेजीनेस। और फेमस का मतलब प्रसिद्ध। तो आंसर होगा हमारा बी, ठीक है। मिरेकल का हिंदी क्या है? चमत्कार। प्यारे बच्चों वीडियो को जरूर लाइक करिएगा। अगला वर्ड जो है हमारा वो है लिम्पिड। देखो कितना शानदार वर्ड है, L I M P I D. Her exam में आता है ऐसे सारे वर्ड्स। लिम्पिड का मतलब होता है एकदम स्वच्छ, एकदम साफ सुथरा, एकदम क्लीन, यानी पारदर्शी। जैसे कोई शीशा है उसके आर पार आप देख पा रहे हो तो आप कह सकते हो कह सकते हो कि एकदम ये क्लीन है, साफ सुथरा है, पारदर्शी है। तो इसके हिसाब से अगर देखा जाए प्यारे बच्चों तो इसका आंसर होगा सी, क्लियर, क्योंकि क्लियर का भी मतलब होता है एकदम साफ सुथरा। वैसे कनिंग का मतलब क्या होता है? कनिंग का मतलब होता है धूर्त, यानी चालबाज। इमेजिनेशन का मतलब कल्पना और बैक का मतलब होता है समर्थन करना। बैक का मतलब पीछे भी होता है और बैक का मतलब समर्थन करना भी होता है, ठीक है। अब आते हैं तीसरा वर्ड जो है हमारा, इसका भी सिनोनिम ही बताना है आपको, यानी पर्यायवाची। Serene, S E R E N E, बहुत ही बहुत ही शानदार वर्ड है। और सेरीन का मतलब क्या होता है ये हमें पता होना चाहिए। तो सेरीन का मतलब होता है शांत, ठीक है ना, एकदम शांत, एकदम शांत। सेरीन का मतलब होता है एकदम शांत। तो इसका चार ऑप्शन दिया गया है, तो इसका आंसर होगा D, calm, C A L M, calm. Calm का भी मतलब होता है बिल्कुल शांत, ठीक है। वैसे विली का मतलब क्या होता है? विली का मतलब होता है एकदम चालाक, धूर्त। कनिंग का पर्यायवाची है विली। डार्कन का मतलब क्या होता है? डार्कन का मतलब होता है काला करना, किसी चीज़ को काला करना, ठीक है ना, डार्क से बना डार्कन। और सिमेट्री का मतलब होता है कब्रिस्तान, जहाँ पे मुर्दे दफनाए जाते हो। तो आंसर होगा तीसरे का डी। अब आते हैं antonyms, यानी विलोम आपको बताना है। इसमें जो हमारा वर्ड है वो है इमेंस। इमेंस का हिंदी क्या होता है ये हमें पता होना चाहिए। इमेंस का हिंदी होता है बहुत ही बड़ा, ठीक है ना, बहुत ही बड़ा। तो बहुत ही बड़ा का विलोम चाहिए यानी उल्टा चाहिए, तो बहुत ही बड़ा का उल्टा होगा छोटा। तो आंसर होगा प्यारे बच्चों A, tiny, T I N Y, tiny का मतलब होता है बहुत ही छोटा। वैसे थ्रेटन का मीनिंग क्या होता है? थ्रेटन का मतलब होता है किसी को डराना या धमकाना। हेट्रेड का मतलब नफरत और इंट्रीट का मतलब होता है प्रार्थना करना, निवेदन करना। अब आते हैं पांचवें में, इसका भी विलोम यानी उल्टा ही बताना है आपको। कावर्डली का मीनिंग हमें पता होना चाहिए। कावर्डली का मतलब होता है कायर, ठीक है ना, कायर। कावर्डली का मतलब होता है कायर, याद रखिएगा। और इसका हमें उल्टा बताना है, तो कायर का उल्टा क्या हो सकता है भाई? कायर का उल्टा होगा साहसी। और चार ऑप्शन में अगर देखा जाए तो सी इसका आंसर होगा gallant, G A L L A N T. Gallant का मतलब होता है साहसी। वैसे डिबैकल का मतलब क्या होता है? डिबैकल डिबैकल का मतलब होता है हार या पतन, ठीक है ना, गिरावट। और ओवर बियरिंग का मतलब क्या होता है भाई? ओवर बियरिंग का मतलब होता है दबंग टाइप का आदमी, घमंडी, ओवर बियरिंग, ठीक है। और टिमिड का मतलब डरपोक, तो डरपोक तो इसका आंसर होगा नहीं, क्योंकि डरपोक होगा तो ये पर्यायवाची हो जाता है। हमें विलोम चाहिए था, इसलिए आंसर होगा सी, ठीक है। अब आता है छः नंबर रिडिकुलस, बहुत ही शानदार वर्ड है ये भी एग्जाम के लिए। रिडिकुलस का मतलब क्या होता है ये हमें पता होना चाहिए। रिडिकुलस का मतलब होता है प्यारे बच्चों हास्यास्पद। हास्यास्पद का मतलब क्या होता है भाई? तो मतलब जिसको देख करके हंसी आ जाए, एकदम बेतुका हो, कोई ऐसी चीज़ हो जो जिसको देख करके लोगों को हंसी आ जाए, वो बेतुका हो, बेकार हो, उसी को कहते हैं रिडिकुलस। जैसे कोई कोई लड़का है और आपके क्लास में आया और बेतुका अजीब से उल जुलूल कपड़े पहन कर आ गया, तो आप कह सकते हो कि भाई कि तो गजब का रिडिकुलस मैटर हो गया यहाँ पे, बेतुका या हास्यास्पद, यानी जिसको देख करके हंसी आ जाए। तो इसका उल्टा क्या होगा? तो प्यारे बच्चों इसका उल्टा होगा सीरियस, ठीक है, क्योंकि हास्यास्पद का उल्टा हो गया एकदम गंभीर, तो गंभीर चीज़ को देख कर तो हंसी नहीं आएगी, तो आंसर होगा हमारा सी, ठीक है ना, सीरियस। वैसे जोकिंग नहीं होगा, जोकिंग मैंने एक तरह से मजाक से जुड़ा वर्ड है। ह्यूमरस का भी मतलब होता है मजाक, हंसी, हंसाने वाला। ह्यूमरस का मतलब होता है हंसाने वाला, ठीक है, जैसे ह्यूमरस राइटर, हंसाने वाला लेखक। और फनी का भी मतलब होता है मजाकिया, ठीक है। अब आते हैं सात नंबर। सात नंबर का भाई देखना है, चार ऑप्शन है और हमें बताना है सही स्पेलिंग, कौन सी स्पेलिंग सही है। बेटरमेंट है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका बेटरमेंट की सही स्पेलिंग आपको बतानी है प्यारे बच्चों। बहुत ही शानदार वर्ड है, कई बार स्पेलिंग के क्वेश्चंस मिस्टेक हो जाते हैं अगर हम ध्यान से ना देखें तो, एग्जाम में भी ये उतने ही नंबर दिलाते हैं हमें। तो इसका आंसर होगा प्यारे बच्चों ए, ठीक है, बेटरमेंट। बेटरमेंट का मतलब क्या होता है? सुधार, याद रखिएगा, सुधार। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। अब आते हैं आठ नंबर, और आठ नंबर में भी आपको सही स्पेलिंग बतानी है। चार स्पेलिंग दिए गए हैं, सब एक जैसे मिलते जुलते हैं, तो सही स्पेलिंग कौन सी है प्यारे बच्चों? तो इसका आंसर होगा बी, फोरकास्ट। फोरकास्ट का मतलब होता है पूर्वान पूर्वानुमान लगा देना, यानी एक तरह से समझ लो भविष्यवाणी कर देना, जो होने वाला है उसके बारे में पहले ही बता देना, फोरकास्ट कहलाता है, ठीक है। जैसे वेदर का फोरकास्टिंग किया जाता है, यानी मौसम में क्या होने वाला है, बारिश होने वाला है कि क्या होने वाला है, ये बताया जाता है, तो उसे ही कहते हैं हम लोग फोरकास्ट, ठीक है। तो प्यारे बच्चों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और साथ ही साथ मुझे आप लिम्पिड का, लिम्पिड जो एक वर्ड है इसका हिंदी मीनिंग भी लिखिएगा, या इसका अगर आपके साम आपके पास कोई पर्यायवाची हो English में तो वो भी जरूर लिखिएगा, ठीक है। Thank you very much, enjoy your day.